जितना टाइम प्रीशियस होता है, उससे कहीं ज़्यादा मूल्यवान या कहें प्रीशियस आपकी हार्डवर्क मनी होती है। इसको फिजूल खर्च कम और हमें यूटिलाइज ज़्यादा करना चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आज के एक penny stock की तरफ, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस कंपनी का प्राइमरी बिजनेस फाइनेंशियल सर्विसेज में है। शेयर का current market price 6.51, book value 21.9, जबकि स्टॉक फिलहाल 0.30 टाइम्स ट्रेड करता दिखा अपनी बुक वैल्यू से, और ये प्रोस के अंडर ही आता है। वैसे जब आप ग्राफ को देखेंगे तो फिर वहां लोअर सर्किट लगता हुआ नजर आएगा। अच्छा रहेगा स्टॉक प्राइस और डाउन आ जाए, और स्टॉक परफॉर्मेंस को देखकर अभी गिरावट की एक्सपेक्टेशन ही है। इसका आर एस I 35.86 जो कि फियर जोन में होने के साथ ओवरसोल्ड और अंडर वैल्यूड के काफ़ी करीब है। कंपनी पर डेट जीरो है, फ्री कैश फ्लो 2.36 करोड़ जो कि प्रीवियस ईयर 7.76 करोड़ का था। वहीं क्वार्टर वन काफ़ी शानदार रहा, जहां पर 1.98 करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ कंपनी को, और साथ ही सेल्स में भी काफ़ी बड़ा उछाल देखने को मिला। ये कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री होने के साथ अगला क्वार्टर भी अच्छा ही एक्सपेक्ट कर रही है। प्रॉफिट ग्रोथ 9500% और सेल्स ग्रोथ 567% की रही। कंपनी की मार्केट कैप सिर्फ 8.46 करोड़। फिलहाल ये कंपनी काफ़ी छोटी है, माना कि penny stocks ज़्यादा रिस्की होते हैं comparison to mid and large cap stocks. यहाँ हमें अपना वही पैसा लगाना चाहिए जिसका हमें कुछ ज़्यादा फर्क ना पड़े, जैसे रद्दी का सामान बेचकर या फिर मंथली जो हम फास्ट फूड खाकर पैसे को वेस्ट कर देते हैं। काफ़ी शानदार return on capital employed 69.4 percent, लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी जरूर लो दिखाई दिया। अब चलते हैं most important point share holding pattern की ओर, जहां पर प्रोमोटर्स की होल्डिंग 14.91 परसेंट की है, जो एडुकेट तो नहीं लगती, लेकिन प्रोमोटर्स शेयर प्लेजिंग जीरो है। ये कंपनी ऐसे ही परफॉर्म करती रहे और अगले दो से तीन क्वार्टर अच्छा निकाल दे तो फिर बात ही कुछ और होगी, क्योंकि कंपनी के ग्रोथ और एक्सपेंड होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। बात करें 52 वीक रेंज की तो शेयर हाई 10.5 और लो 1.99 रहा। अपने 52 वीक हाई को टच करने के बाद से ही इसमें लगातार लोअर सर्किट लगता हुआ नजर आया। शेयर में अभी गिरावट और देखने को मिल सकती है। चलिए अब कंपनी के नाम को भी डिस्क्लोज करते हैं, Goenka business and finance limited. बाकी आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी सवाल है तो फिर कमेंट बॉक्स में पूछना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.